Hi everyone, this is Pawan Sharma. दो दिन से, एक तो फ्राइडे का सेशन और एक मंडे का सेशन, दो दिन से Nifty 19500 के ऊपर ट्रेड कर रहा है। हमारे पास में इस टाइम पे जो मैक्सिमम सपोर्ट है, आ, कैसे कहें, 10 लाख वर्सेस 3 लाख, ये सपोर्ट है और ये रेसिस्टेंस है। तो इतना ज़्यादा सपोर्ट इस टाइम पे, आ, 19500 पे बिल्ड होना शुरू हो गया है। उसके ऊपर बात करें तो दो दिन से शॉर्ट कवरिंग लगातार चल रही है। शॉर्ट कवरिंग की वजह से लॉन्ग बिल्डअप बनना शुरू हो जाता है। क्या होता है, जब हम लगातार शॉर्ट कवर करते हैं तो सिर्फ शॉर्ट्स कवर नहीं होते हैं, बहुत सारे ट्रेडर्स में लॉन्ग भी जाना शुरू कर देते हैं। उसकी वजह से कोई भी इंडेक्स, कोई भी स्टॉक अपने क्रूशियल लेवल के ऊपर आ जाता है। अगर वहां पे सपोर्ट बिल्ड होना शुरू हो तो एक छोटा सा बाउंस बैक हमारे लिए रेडी हो जाता है। वो बाउंस बैक कहां तक हो सकता है? वो बाउंस बैक है हमारा 19600 से लेकर 19800। तो आज की क्लोजिंग कहां है? यहां पर है। अगर मैं अब आपको 19600 का रेसिस्टेंस बताऊं तो यहां पर 10 का हमारे पास सपोर्ट था और 3 लाख का रेसिस्टेंस था। यहां पर ऑलमोस्ट उल्टा है, यहां पर जो रेसिस्टेंस है that is almost like 13 lakh और सपोर्ट अगर मैं कहूं तो 7 के आसपास में है, तो रेसिस्टेंस डबल है। अब समझ में आ गया होगा कि आगे की मूव कैसे करेंगे। कभी भी कोई इंडेक्स हुआ, कोई स्टॉक हुआ, एक पर्टिकुलर लेवल पे रेसिस्टेंस फेस करता है तो हमारे लिए बाय करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, लेकिन वहां पर स्टार आप यूज कर सकते हैं। इन केस अगर वो ऊपर जाता है, 19600 को ब्रेक करके उसके ऊपर सपोर्ट लेता है, इंट्राडे के अंदर, इंट्राडे के अंदर, जो न्यू बिल्डअप होता है, न्यू बिल्डअप जिसको आप कहते हैं, न्यू बिल्डअप अगर, इंट्राडे के अंदर ज्यादा सपोर्ट प्रोवाइड करना शुरू कर देता है तो बाय जो है हमारे लिए फिजिबल हो जाता है, बाय या कॉल बाय करना या फ्यूचर बाय करने का। यहीं पे इक्वल रहेगा तो आप चुप करके बैठेंगे। रीजन बीइंग 19600 और 19500 ज्यादा रेंज आपके लिए बची नहीं है ट्रेड करने की। सवाल यह आएगा क्या हम सेल ऑन राइज कर सकते हैं? बिल्कुल नहीं। बाय ऑन डिप कर सकते हैं? यस कर सकते हैं। तो अगर नीचे आएगा तब हम बाय ऑन डिप कर पाएंगे, लेकिन सेल ऑन राइज नहीं चलेगा। उसके अलावा इन केस अगर उल्टा होता है, उल्टा का मतलब अगर रेसिस्टेंस ज्यादा बनना शुरू हो जाता है और सपोर्ट कम, तो डेफिनेटली आप सेल ऑन राइज कर सकते हैं। तो देखिए ये सिचुएशन तब होगी जब इक्वल बिल्डअप होता है। आज क्या हो रहा था, अगर आपने देखा होगा नाइन्टी सेवेंटी, एट्टी सिक्सटी जो हम टेलीग्राम पे बात कर रहे थे, तो अगर आप टेलीग्राम का पार्ट नहीं है तो आप इसी वीडियो के नीचे जो लिंक है उसमें जाकर ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम का लिंक वहां अवेलेबल है, वूडू ट्रेडिंग सर्च करेंगे तो भी मिल जाएगा। और अगर अभी तक आपने हमें सब्सक्राइब नहीं किया है तो फ्रेंड्स पहले तो वीडियो को पॉज करके या अभी सब्सक्राइब बटन पे क्लिक कीजिएगा, तभी वीडियो में आगे बढ़िएगा। कंटेंट पसंद आता है तो लाइक करना मत भूलिएगा और आपके कमेंट्स में हम हर रोज पढ़ते हैं तो कमेंट करते रहिएगा। उससे हमें आने वाले टॉपिक्स के बारे में, आने वाले स्टॉक्स के बारे में या कोई भी लेटेस्ट अपडेट्स आपको जाननी उसके बारे में हमें पता चलता रहता है, तभी वीडियो में आगे बढ़िएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और भी लिंक अवेलेबल हैं, आप उनको यूज करते हैं फॉर डीमैट्स, फॉर योर हमारे लर्निंग ऐप्स के लिए, सब कुछ वहां पे है, तो आप उसको चेक कर लीजिएगा। तो यहाँ पर अगर हम बात कर रहे थे, जैसे आज का भी अगर आप नोटिस करेंगे तो हम बार-बार अपडेट्स के बारे में बात कर रहे थे। आज का दिन क्या हुआ था, मैक्सिमम एसएल हिट हुए हैं आज, हमने ट्रेड नहीं दिया एक भी, लेकिन जैसे मैं आपको हमेशा बताता हूं फुल सर्विस ब्रोकर के बारे में, उनके जो ट्रेड आ रहे थे वो मैक्सिमम स्टॉप लॉस हिट होते जा रहे थे, एक के बाद एक के। मतलब बाय कर रहे हैं तो स्टॉप लॉस हिट हो रहा है, सेल कर रहे हैं तो स्टॉप लॉस हिट हो रहा है, कॉल बाय कर रहे हैं stop loss hit, put buy कर रहे हैं तो stop loss hit. Reason being market बहुत ज्यादा चॉपी थी। वो क्यों थी? क्योंकि जो हमारा बिल्डअप था वो दोनों तरफ बराबर था। इसीलिए मैंने कहा जब बिल्डअप बराबर हो चुप करके बैठे बढ़िया रहेगा, अगर ज्यादा अच्छा बने तो बाय बनेगा और ज्यादा रेसिस्टेंस बने तो सेल बनेगा। अगर हम अब ओवरऑल मार्केट की बात करें, ओवरऑल, तो अगर मैं आपसे कहूं ओवरऑल मार्केट में लगभग 100 स्टॉक्स जो हैं वो पॉजिटिव बिल्डअप की तरफ चल रहे हैं, ठीक है। और अराउंड आई थिंक सिक्सटी, 60 से लेके 70 स्टॉक्स हमारे हैं वो शॉर्ट कवरिंग, उनमें शॉर्ट कवरिंग कर रहा हूं, शॉर्ट्स बिल्डअप पे चल रहे हैं, शॉर्ट बन रहे हैं या फिर लॉन्ग अनवाइंडिंग हो रही है हमारी, लॉन्ग अनवाइंडिंग। तो यहां पर शॉर्ट्स या लॉन्ग अनवाइंडिंग, लेकिन दोनों को कंपेयर करें तो देखिए 100 पे ज्यादा वेटेज है। और आज की मूव महिंद्रा महिंद्रा में शॉर्ट कवरिंग, इन्फोसिस में शॉर्ट कवरिंग। और एक और चीज बड़ी इंटरेस्टिंग मैं आपको बताऊं, हम एसबीआई की बात कर रहे थे ना, एसबीआई में बहुत सारे लोगों ने पुट सेल किया था। क्यों सेल किया था आप समझ गए होंगे, जैसे हम बात कर रहे थे, हम उम्मीद कर रहे थे ना कि एसबीआई राइज करेगा, उन्होंने क्या किया, दबा के पुट सेल किया, अब वो फंस गए। अब कल जब वो पुट को निकालेंगे तो क्या होगा, कल हमारे लिए एसबीआई भाग सकता है। तो इस टाइप की जो बिल्डअप है, इस टाइप की जो न्यूज है उसके ऊपर ध्यान रखें, आपको ट्रेड आसानी से मिल जाएंगे, ठीक है। चलिए ये तो हो गया एक आपके लिए बोनस पॉइंट, तो इस पे जरूर ध्यान रखिएगा। ये हमारे इंट्राडे में इंक्लूड नहीं किया है, बट ये मैंने इसलिए बताया कि, कि आपको इस सारा चीज को जब आप क्लब करते हैं एक दूसरे को तो आपको समझ में आ जाएगा कि अगली मूवमेंट कैसे हम पहचानते हैं। अब बात करते हैं इंट्राडे के लिए Nifty के अंदर। तो यहां पर वापस आ गया, ये जो पार्ट था हमारा, देखिए यहीं पे वापस आ गया।
तो समझ में आ गया होगा कि पुराना लेवल अब हमारे लिए फिर से रेसिस्टेंस बन गया है। ये इसके ऊपर जाता है, होल्ड करता है, तो डेफिनेटली यहाँ बाय बनेगा। And I think that could be as good as 630, 19630 के आसपास जो है मुझे लग रहा है आराम से आपको बाय मिलेगा। और अगर नीचे की तरफ करेंगे तो मैं नीचे कोई लेवल आपको अभी फिक्स नहीं कर रहा हूं, आप एक काम कीजिएगा, ऐसे लाइन ड्रॉ कीजिएगा थोड़ा सा अच्छे से, अच्छे से का मतलब मैं तो हाथ से कर रहा हूं ना, आप तो हाथ से नहीं करेंगे ना, आप एक ट्रेंड लाइन ऐसे ड्रॉ कीजिएगा और एक ट्रेंड लाइन ऐसे ड्रॉ कीजिएगा, हॉरिजॉन्टल लाइन ऐसे ड्रॉ कीजिएगा, और ये लेवल ऊपर ब्रेक करता है तो बाय, और ये लेवल नीचे ब्रेक करता है तो आपका सेल या पुट बाय बनेगा इन Nifty. और 30 मिनट के टाइम फ्रेम पे दोनों लाइन प्लॉट कीजिएगा और उसके बाद चाहे एक मिनट पे ट्रेड करें या पांच मिनट पे, दोनों आपको बराबर काम करेंगे। ये रहेगा Nifty के लिए। बात करते हैं Banknifty के बारे में। अब जैसे हम बात कर रहे थे Banknifty में, तो नोटिस करें Banknifty में ये हलचल हुई है। ये बेसिकली क्या होता है कि रेसिस्टेंस ऊपर की तरफ बनता जाता है, लेकिन अगर देखेंगे तो रेसिस्टेंस दो बार हुआ है, लेकिन सपोर्ट लगातार उस लेवल पे, और ये बाउंस बैक आ सकता है। अगर प्राइवेट बैंक साथ दें, जो आज भी दे रहे थे, उसके साथ में अगर पीएसयू भी निकल चलें, जैसे हम बात कर रहे थे एसबीआई की, तो अच्छी मूवमेंट हमें Banknifty में देखने को मिलेगी। अब यहाँ पे तो बहुत आसान ट्रेड बन रहा है हमारे लिए, वो ये है कि आज की जो क्लोजिंग है वही देखिए 44,800, हमने क्या डिसाइड किया था 44,600 और 44,800 के बीच में, ये चीज हम पहले भी डिस्कस कर रखे थे ना, 44,600 से लेकर 800 के बीच में पहले भी रेसिस्टेंस था, सपोर्ट था, अब वापस से वहीं आ गया, तो हमारे लिए सिचुएशन वहीं की वहीं बनती जा रही है। अब ये लेवल अगर इसके ऊपर जाता है और यहां से ब्रेक करेगा तो इधर ही आपका बाय बनेगा, और ये लगातार जो है वो फोर्टी फोर एट हंड्रेड के आसपास आके होल्ड कर रहा है। ये नीचे गिरता है तो ये हमारा फर्स्ट टारगेट रहेगा, सेकंड टारगेट आपका फोर्टी फोर फोर हंड्रेड के आसपास रहेगा। और यहाँ भी आप ऐसे ही अपने लाइन ड्रॉ करके रखिएगा, आपको ज़्यादा अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। और ये रहेगा Banknifty के लिए। बात करते हैं स्टॉक सिलेक्शन के बारे में। पहला पिक रहेगा ऑरो फार्मा। ऑरो फार्मा में आज मूवमेंट आया था, यूएस ने बिना ऑब्जर्वेशन के क्लियर कर दिया है जो इंस्पेक्शन लेटेस्ट हुआ था, which is good for any pharma companies. अब यहां पर उसने क्या किया है, उसने एक flag pattern, sorry pennant pattern बनाया है 30 मिनट टाइम फ्रेम पे। उससे पहले भी कुछ ऐसा ही बना था, अगर आप नोटिस करेंगे कुछ समथिंग लाइक दैट, और एक बड़ा ब्रेकआउट आया, वापस से वही बना है। कभी-कभी हम ये देखते हैं कि स्टॉक एक पर्टिकुलर बिहेवियर में ट्रेड करता है, तो यहां भी अगर देखेंगे बड़ी मूवमेंट, उसके बाद में एक बड़ा ब्रेकआउट, उसके बाद फिर एक बड़ा ब्रेकआउट। अब हमारे लिए ये बात समझ में आ गई है दैट ये हमारा जो लास्ट पेनेंट बना है इसके ऊपर भागता है या नीचे भागता है, तो आपको बाय सेल में, और उल्टा बन गया सॉरी, ऊपर बाय बनेगा और नीचे सेल, तो बाय सेल में आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी। ये रीजन है और फार्मा को पिक करने का। उसके बाद हमारे पास में रहेगा that will be IGL. IGL में देखेंगे लगातार आईजीएल में स्टॉक नीचे गिर रहा है, देखिए नीचे गिर रहा है, नीचे गिर रहा है, और ये यहां पर रेसिस्टेंस फेस किया, इधर किया, इधर, and again, and today it has given a breakout and this is like this. अब ये जो ब्रेकआउट करने के बाद में ये वाला पार्ट बना है, यहां पर बाय इनिशिएट होता है, और अगर यहीं से ब्रेक करेगा तो यहीं पे आपका सेल भी बनना शुरू हो जाएगा। इसी के साथ साथ आप चाहें तो आ, गुजरात गैस भी कर सकते हैं। गुजरात गैस में भी कुछ ऐसा ही बना है, एक बड़ा सा फॉल, उसके बाद देखिएगा यहां से कुछ ऐसा। तो ये भी आप दोनों में से आप जो मूवमेंट करें दोनों अपने वॉच में रखेगा, बढ़िया बनेगा। मैं आपको गुजरात गैस के बजाय आईजीएल के लेवल प्रोवाइड कर रहा हूं, तो यहां पर इसको ऐसे, उसका हाई और ऐसे, तो ये आप इसको यूज कर पाएंगे। उसके बाद हमारे पास में है हिंडाल्को। हिंडाल्को में ये पॉइंट, फिर ऊपर गिरा, फिर एक नीचे, and once again it is here. तो अब सबको क्लब कर लीजिएगा और एक लाइन ऐसे प्लॉट कर दीजिएगा। अब यहां से देखेंगे, अगर इसको मैं लास्ट में दिखाऊं ये तो आपको समझ में आ गया, ये वाला पार्ट ये है फ्लैग पैटर्न, पेनेंट था ये फ्लैग है। आप इसके ऊपर भागेगा या नीचे भागेगा, अब आपको क्लियर समझ में आ जाएगा। इसके ऊपर बाय बनेगा और नीचे की तरफ सेल बनेगा, तो यहां पर आप अकॉर्डिंगली ट्रेड ले पाएंगे। अपने लाइंस ड्रॉ करके रखिएगा, डिसीजन लेने में हेल्प मिलता है। उसके बाद में हमारे पास में है that will be Coromandel International. ये बेसिकली ये कुछ ऐसे है, फिर ऐसे है, ऐसे और ऐसे। ये ब्रेकआउट आ चुका है, लेकिन हम बहुत क्लोज हैं ब्रेकआउट के, मतलब ब्रेकआउट आने के तुरंत बाद हम एंटर कर सकते हैं। अब यहां पर जो भी हाई इसने बनाया दैट इज 1052, तो 1055 और नीचे गिरता है तो 1045, या तो फेल होगा या ब्रेकआउट कंटिन्यू रहेगा। अगर फेल होता है तो 45 और अगर बाउंस बैक करता मतलब ऊपर की तरफ भागता है तो 55 के ऊपर आप आराम से कंफर्टेबली बाय कर पाएंगे। तो आप जिसमें भी स्टॉक में यहां पर हम डिस्कस कर रहे हैं, अगर आपको लग रहा है कि इसमें कॉल और पुट है, मतलब कुछ स्टॉक ऐसे हैं जो एफएनओ का पार्ट होते हैं, कुछ स्टॉक नहीं होते हैं, तो उसमें आप कॉल बाय भी या पुट बाय भी कर पाएंगे। तो ये रहेंगे हमारे स्टॉक्स फॉर टुमारो। और गाइस जाने से पहले मैं लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलेंगे अगली वीडियो में। Until then take care, have a nice day, bye bye.